जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. दोस्तों, भारत के तरक्की से सबसे ज्यादा जलने वाला देश है Pakistan और आए दिन भारत में कुछ भी डेवलपमेंट हो उसे लेके Pakistan अपना छाती पीटता रहता है। और इस बार Pakistan को फिर से एक बड़ा झटका America के तरफ से दिया गया। और दोस्तों, ये झटका Pakistan को एक दो दिन के लिए नहीं चुभेगा बल्कि आने वाले दस सालों तक चुभेगा, क्योंकि चौबीस November के दिन America और भारत के तरफ से एक ज्वाइंट प्रेस रिलीज जारी करते हुए पूरा दुनिया को बताया गया है कि भारत और America के बीच में जो सिविल न्यूक्लियर डील है उसे और 10 साल के लिए एक्सटेंड किया जा रहा है। दोस्तों, 7 November 2010 को भारत और America के बीच में शांतिपूर्ण परमाणु को इस्तेमाल करने के लिए सिविल न्यूक्लियर डील हुआ था, जो कि इस साल खत्म होने वाला है और इसी वजह से 10 साल के लिए इसे एक्सटेंड किया गया और आने वाले 10 साल तक America भारत को एनर्जी सेक्टर में मदद कर पाए। दोस्तों, ये एक ऐसा डील है जिसके बाद America भारत को बिजली बनाने के लिए परमाणु टेक्नोलॉजी को भी दे सकता है और भारत में अपने कंपनियों के द्वारा परमाणु रिएक्टरों को भी बना सकता है। इवन बिजली बनाने के लिए जो यूरेनियम का जरूरत होता है वो भी America भारत को सप्लाई कर सकता है और बाकी किसी भी देश के तरफ से अगर भारत को ऐसे तकनीक सप्लाई किया जाता है तो America उसमें बाधा भी नहीं डालेगा। दोस्तों, ये जो डील हुआ था इसके बाद सबसे ज्यादा तिलमिलाहट Pakistan को आया था। Pakistan के मीडिया में तो बीते दस सालों से इन बातों के ऊपर छाती पीटा जाता है और कहा जाता है कि America के द्वारा एक तरफा भारत के साथ ही क्यों डील किया गया। इवन दोस्तों, ये भारत के लिए इसी कारण से भी एक जीत है क्योंकि बिना एनएसजी का मेंबरशिप का भी भारत एनएसजी जैसे हर एक सुविधा को इस डील के द्वारा हासिल कर रहा है, जबकि Pakistan ऐसे सुविधाओं को हासिल करने के लिए चारों तरफ हाथ फैलाता है, लेकिन किसी भी के देश के तरफ से Pakistan को उस मामले में मदद नहीं किया जाता। और ऐसे ही आने वाले दस सालों तक Pakistan अपना छाती ऐसे ही पीटता रहेगा। Pakistan चाइना के साथ साजिश करते हुए भारत का एनएसजी मेंबरशिप रोकने का तो प्रयास कर रहा है, लेकिन बिना एनएसजी मेंबरशिप का भी भारत अपने सिविल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को खाली उन्नत नहीं कर रहा है बल्कि अपने एनर्जी जरूरतों को पूरा करने के लिए भी तेज गति से आगे बढ़ रहा है। वहीं पे Pakistan ऐसे ही टेक्नोलॉजी को भीख में मांग तो रहा है, लेकिन कोई भी देश Pakistan को देने के लिए तैयार नहीं है। ऊपर से अगर कोई तैयार होता भी है तो America के कठोर नियमों के वजह से वो दे भी नहीं पा रहा है। वैसे अगर देखें तो Pakistan के अंदर बिजली तो नाम का ही मिलता है और जो भी मिलता है वो भारत के कुल तुलना में करीबन आठ से दस गुना महंगा होता है। और उसके ऊपर से इस तरीके का खबर अब Pakistan के मीडिया के छाती में मूंग डलने के बराबर होगा। और देखिए कितने सालों तक और Pakistan इन मुद्दों को लेकर चर्चा करता है और कितने सालों तक अपना छाती पीटता रहता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।